नमस्कार दोस्तों मैं हूँ रोहीतुर आप देख रहे हैं बीग्रोमी से दोस्तों सबसे पहले तो मैं आप लोगा धन्यवाद करूँगा दिल से थेंक्यू बोलता हूँ आप लोग को कि अब जो हम एक लाख मेंबर जो हैं हमारे यूट्यूब चैनल में जुड़ चुके है और यह मेरे लिए सच बताऊं तो बहुत बड़ी बात है क्योंकि सिर्फ म्यूजिक से रिलेटिड चैनल को लेके जाना और वो भी कार ओडियो को लेके तो बहुत बड़ी बात है वैसे आप बोलो के बहुत सारे चैनल ने जो कार ओडियो दिखाते हैं बट भाई वो कार ओ है दीरे-दीरे हो रहा है बट इतना नहीं है तो उसी साफ से देखा जाए तो एक लाख बहुत बड़ी बात है एक लाख लोगों को जोड़ना यह बहुत बड़ी बात होती है तो चलिए अब सोनी का 1800 वाट लेलो ठीक है पाइनर का जो हमारा ए 1200 वाट थीक है वो भी घटिया सब वूफर है और जेबील का पंदरा सो वाट है उसकी quality भी JBL ने हलकी कर दी है ठीक है अगर जो इनको compare करें पुराने सब woofer के साथ तो भाई कुछ भी मजा नहीं आएगा आप लोगों को और price वही है पता नहीं यह लोग हमारे इंडिया को इतना cheap क्यों समझ रहे हैं कि हमें cheap quality देने की कोशिश कर रहे है ठीक है मैंने pineal के पास भी pineal इंडिया के पास मैंने mail की थी एक बार मेरे पास दो बार मैंने mail की थी मेरे पास आज भी उनका कोई reply नहीं आया A-1200 को लेके मैंने उनके पास mail की थी कि भाई ये subwoofer आप इतना घटिया क्यों दे रहे हो मैंने उनसे पूछा था बड़ उनके पास पूछा सिर्फ मैंने mail के थुरू नहीं पूछा मैंने उनको call भी की थी लेकिन call पे भी उनका कोई reply नहीं आया मेरे पास अब JBL का 1500 Watt है अब 1500 Watt को हम 1200 Watt के साथ compare करें तो भाई कुछ भी नहीं है वो 1500 Watt उसका और जो Sony का 1800 Watt है और जो नया model है उसका उसके साथ compare करते हैं भाई जमीन आस्मान का फरक है तो इनमें कोई ज्यादा अच्छा नहीं है subwoofer अभी देखा जाए तो इसके हिसाब से मैं आपको एक चीज बदाता हूँ अगर जो आप ये subwoofer लेने की कोशिश कर रहे हो तो भाई मत लेना आप इससे ठीक handmade subwoofer ले सकते हो इनसे सस्ते मिलेंगे और अच्छे मिलेंगे अगर जो इससे ज्यादा का budget है आपका तो आप इससे अच्छे subwoofer ले सकते हो पॉल को अडियो ले लो अपना ठीक है और हमारा infinity का subwoofer है और भी बहुत सारी कंपनी है जिनके subwoofer अच्छे हैं बट JBL Sony Piner की तरफ मत जाना ये चीज धान रखना इनके पुराने मोडल आप ल 200W RMS का subwoofer है बट भाई वो 200 भी नहीं चलता ये चीज़ ध्यान रखना वो 200 भी नहीं चलेगा वो 200 पे ही आपका हीटों की खराब हो जाएगा रहा ही नहीं है कुछ भी subwoofer में अब अब मुझे नहीं पता कि किस वज़े से कर रहे हैं क्यों कर रहे हैं मुझे इसका reason नहीं पता बट हां मैं ये बोलता हूं कि अगर जो आप लेने जा रहे हो इन subwoofer को जो new model है हमारे JBL Sony Piner के तो please मत लेना handmade subwoofer लेना बहुत अच्छे रह जाओगे आप लेकिन इनको मत लेना आप old मिलते हैं लेलो नहीं मिलते तो टाटा बाय बाय कर दो इनको यार सच्चाई है य यूज भी कर रहे हों कि उनको पता भी लग रहा होगा कि हां भाई मैं इस चीज को यूज कर रहा हूं भाई बिल्कुल घटी है यह सच्चाई है भाई मत लेना मत लेना मत लेना और एक बार और आप लोगों से दिल से ठेंक्यू बोलता हूं आप लोगों को कि आप लोगो कि आप कुछ नया चैनल में अगर देखना चाहते हो, कार से रिलेटिड ही, तो प्लीज मुझे बताना कि आप क्या चीज देखना चाहते हो, तक कि मैं नेक्स्ट वीडियो जो होगी या कभी भी मेरा होगा प्लान कुछ करने का अलग, तो मैं वो चीज आपके सामने लेके आंग बाई